नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं तीन ऐसे बेस्ट I three laptops के बारे में जो कि अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज जो है यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। मैं जानता हूं दोस्तों आपका बजट जो है यहाँ पे थोड़ा टाइट हो सकता है, तो इसलिए आप जो है इस प्राइस रेंज में जो है एक लैपटॉप ढूंढ रहे हैं। नो डाउट मेरे पास भी एक ऐसा टाइम था दोस्तों, आज से लगभग दो हज़ार पंद्रह सोलह के करीब जब मेरे पास बीस हज़ार रुपये थे, तो उसी बीस हज़ार रुपये के लैपटॉप के ऊपर, उसके अंदर तो सेलरॉन डुअल कोर प्रोसेसर था, मैं इतना आगे यहाँ पे आ गया, मैंने अच्छी सी जॉब ली, मैंने कॉम्पिटिशन जो है फाइट किया एंड I am here. तो आप भी अपना टाइम जो है इन लैपटॉप्स के ऊपर आराम से निकाल सकते हो अगर आप लोग काफी ज्यादा फाइनेंशियल तंगी में है तो। बाय एनी मीन मेरा ऐसा कोई भी यहाँ पे मतलब नहीं है कि मैं इन लैपटॉप्स को प्रमोट कर रहा हूं। मेरे पास अगर दोस्तों मान के चलो पैसा होता तो मैं ऑब्वियस सी बात है इन लैपटॉप्स के तरफ मुड़ के नहीं देखता। तो अगर आप लोगों के पास में पैसे हैं, आप थोड़े और ज्यादा बजट लगा सकते हो तो डेफिनेटली लगाइए। तो ये मत सोचिए कि भाई ये लैपटॉप सस्ता लेंगे तो या क्या है काम ही चलाना है, ऐसा मत करो। अगर आपके पास में पैसे हैं तो बिल्कुल पैसे जो है उसमें ज़्यादा डालो लैपटॉप में, वो एक्चुअल में एक वर्थ it experience होता है। चाहे आप डिस्प्ले ले लीजिए, कीबोर्ड का टाइपिंग एक्सपीरियंस ले लीजिए, बैटरी लाइफ ले लीजिए, प्रोसेसिंग पावर ले लीजिए, हर चीज़ पैसे लगाने पे जो है मिलती है। तो ये वाले लैपटॉप्स आपको तभी खरीदने हैं अनटिल एंड अनलेस आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपका बजट आपको परमिट नहीं कर रहा, पेरेंट्स आपको जो है इससे ज्यादा पैसे नहीं दे सकते, then only you do it. Otherwise मैं किसी भी तरीके से इन लैपटॉप को सिर्फ और सिर्फ इसलिए रिकमेंड नहीं कर सकता कि भाई ये सस्ते में मस्त है, ऐसा नहीं है। सस्ते में कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज आपको देखने को मिलते ही मिलते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के जो है हम लोग यहाँ पे इस वीडियो को चालू करते हैं। नाउ तीन लैपटॉप्स मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड कर रहा हूं और जो आखिरी वाला लैपटॉप है दोस्तों वो मेरा सबसे बेस्ट लैपटॉप जो है मैं आप लोगों के लिए रिकमेंड कर रहा हूं, और उसमें थोड़ी प्राइसिंग जो है हल्की सी तीस हजार रुपए के ऊपर है, लेकिन हाँ वो सेल के दौरान आप लोगों को लगभग तीस हजार के अंदर बाहर जो है देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला यहाँ पे लैपटॉप आता है दोस्तों यहाँ पे Acer Aspire 3 का, ठीक है, जहां पे आप लोगों को इंटेल का I three twelfth generation U series वाला पंद्रह वॉट वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, आठ जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ में। नाउ एक और चीज मैं यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आपका डेटा बहुत ही ज्यादा कीमती है, राइट, आप लैपटॉप पे काम कर रहे हैं बहुत सारे, अगर आप लोगों को लगता है कि भाई एस एस डी मेरी खाली है तो क्यों ना उसमें जो है फोटोज स्टोर कर लूं, मेरे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेटा स्टोर कर लूं, ऐसा मत करो, एक अलग से हार्ड डिस्क लो, because S S D जब फूकती है ना आप रो दोगे। इवन लैपटॉप के कॉस्ट से ज्यादा महंगी जो होती है ना दोस्तों एसएसडी डेटा रिकवरी वाले पैसा ले लेते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास में वाकई important data, important photos, videos कुछ भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो अलग से हार्ड डिस्क खरीदो जिसमें स्पिनिंग ड्राइव हो, वो जो है आप लोग डेटा के लिए खरीदिए। तो इसकी प्राइस लगभग छब्बीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। मैं इन लोगों, इन लैपटॉप्स को अभी खरीदने के लिए आपको बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं, जब सेल आएगी तब बिल्कुल जो है आप लोग इसको यहाँ पे फॉरवर्ड कीजिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है तब आपको काफी ज्यादा ऑफर्स देखने को यहाँ पर मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये लैपटॉप आपको मिलता है 14 इंच में, 1.45 केजी आप लोगों को जो है इसका वेट यहाँ पे देखने को मिलता है। अब आपको एक और चीज समझनी होगी दोस्तों, कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे कैसे है। तो कॉम्प्रोमाइज देखो, सबसे बड़ा कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे आता है कि आपको जो डिस्प्ले मिलती है ना वो अच्छे एस आर जी बी की नहीं मिलती, तो कलर लुक्स वॉश आउट, इसका फर्क पता पड़ता है जब आप बहुत अच्छा लैपटॉप देख लेते हैं, राइट, तो तब आपको जो है काफी ज्यादा फर्क देखने को मिलेगा। Otherwise it is very good to go laptop. आप नॉर्मल अपने जो कॉलेज के काम है कर सकते हैं। और हाँ यार, जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं बता दूं कि भाई चल जाएगी, आपके मैकेनिकल के केटिया सॉफ्टवेयर हो गया, हाइपरमेश हो गया, ये सब आराम से चल जाएंगे। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप सीखना चाहते हो वो भी आराम से यहाँ पे चल जाएगी, ठीक है। तो उसके लिए ये काफी सही है, टिप टू टिप लैपटॉप है और वेब सीरीज भी आप लोग इसमें आराम से देख सकते हैं। अगला लैपटॉप जो निकल कर आता है दोस्तों, मुझे पता नहीं Msi ने कैसे किया, लेकिन still whatever they have done is absolutely commendable. Under thirty thousand rupees आपको सिक्सटीन जीबी रैम यहाँ पे दे रही है। याद रखिए फ्रेंड्स कि जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं समय के साथ में, the number of regular apps which we use are increasing, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा एक टाइम पे फोन में बहुत कम ऐप्स होती थी, लेकिन आजकल काफी ज्यादा ऐप्स होती है और सारी की सारी आप यूज करते हो। The same thing is with laptop also, कुछ ना कुछ ऐसा नया निकल के आते ही रहता है जो है आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो उस केस में सोलह जीबी रैम अगर आप लोगों को बाय डिफॉल्ट मिल रही है, दो थोड़ा वेट इसका ज्यादा है, वन पॉइंट सेवन के जी है, लेकिन लैपटॉप भी आप लोगों को फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का जो है देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। मैं बैटरी लाइफ के बारे में कमेंट नहीं कर रहा हूं दोस्तों, because obvious सी बात है प्राइस कट किया है तो कुछ ना कुछ आपको खोना पड़ेगा, और उसमें सबसे पहले कंपनी जो है आपको काट के देती है वो है बैटरी। इनमें ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को 40 से 50 वाट आवर की जो है बैटरी मिल जाएगी, जो कि आप लोगों को लगभग साढ़े तीन से चार घंटा स्क्रीन ऑन टाइम जो है यहाँ पे दे देगी, ठीक है। पोर्ट सिचुएशन सब लोगों में लगभग सेम ही है, ठीक है। हर पोर्ट में, हर लैपटॉप में आप लोगों को टाइप सी पोर्ट जो है बाय डिफॉल्ट एक तो मिल ही जाता है, दो यूएसबी ए पोर्ट मिल जाते हैं, एक एचडीएमआई मिल जाता है, और यहाँ पे टाइप सी चार्जिंग इन लैपटॉप्स में सपोर्टिंग नहीं है। आप लोगों को चार्ज करना है तो उनका अलग से डीसी इन जो केबल होता है वो आप लोगों को यहाँ पे देगी कंपनी, वो आपको यहाँ पे यूज करना है। तो वेट इस लैपटॉप का ज्यादा है, लेकिन फिर भी मुझे नहीं लगता कि उससे कुछ ज्यादा फर्क पड़ेगा, बिकॉज 15.6 इंच का है। लेकिन हाँ यार, सिक्सटीन जीबी रैम आप लोगों को दे रहा है और ट्वेल्थ जनरेशन का प्रोसेसर है। नाउ प्रोसेसर को देख के डरने की कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, इट्स ओके, ठीक है। अभी ऐसा टाइम आ गया है, चलेगा। दो या तीन साल पुराना प्रोसेसर भी नए लैपटॉप में दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस कीमत यहाँ पे कम करके दो, और इसी के कारण कीमत कम हुई है, ठीक है। इंटेल को अपने पुराने माल को दोस्तों यहाँ पे निकालना है तो कैसे निकाले, and these laptops are definitely looking for some low cost budget. देखो यार, कंपनी है ना, अब कुछ नया ज्यादा कर नहीं सकती है लैपटॉप में। नैरो बेजल कर दिए, अच्छी डिस्प्ले दे दी, महंगे लैपटॉप की मैं बात कर रहा हूं। अब उसको डिफरेंशिएट कैसे बनाएं बजट काउंटर पार्ट से, तो बजट में आप जो है सबसे अच्छी चीज कर सकते हैं ये है कि पुराने प्रोसेसर को यूज करें ताकि लैपटॉप की ओवरऑल कॉस्ट जो है यहाँ पे कम हो जाए। आखिरी लैपटॉप जो है दोस्तों मेरा फेवरेट है, मैंने सोचा नहीं था कि ये कंपनी कुछ ऐसा कर देगी। Infinix Y four Max series का लैपटॉप है दोस्तों, सबसे बेहतरीन है। मैंने जैसे कि आपको बोला था इसकी कीमत स्लाइटली तीस हजार रुपए से ज्यादा है। सेल के दौरान आप लोगों को थोड़ा जो है हजार पंद्रह सौ रुपए कम मिलेगा, तो डेफिनेटली इसको आप जो है यहाँ पे कंसिडर कीजिए। पहली बार मैं दोस्तों ऐसा देख रहा हूं, रिमेंबर it, point it, 70 वाट आवर की बैटरी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है। 16 इंच का फुल फैट आप लोगों को जो है लगभग थोड़ा बहुत नैरो बेजल वाला जो है यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। और 83% S R G B colour gamut है यार, मतलब सिक्सटीन इज टू टेन में आप लोगों को सब फॉर्म फैक्टर में मिल रहा है। तो डिस्प्ले ऐसा नहीं है कि एकदम बर्बाद दे दी है, मतलब एकदम लगभग मीडियम से अच्छे के बीच वाली डिस्प्ले आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलती है। तो यार एक एब्सोल्युटली डील, क्रैक डील यहाँ पे जो है आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये इस लैपटॉप को आप लोग जो है डेफिनेटली यहाँ पे कंसिडर कीजिए। एंड पोर्ट सिचुएशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स की दो टाइप सी पोर्ट है, दो टाइप ए पोर्ट है यहाँ पे आप लोगों को मिलते हैं, और एक HDMI port आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। 1080p का they are claiming की फुल एचडी प्लस कैमरा आपको देखने को मिलता है। So that's a very good thing कि ऐसे जो कंपनीज हैं जो कि इंडिया में मैं बोल रहा हूं, ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, फॉरेन में जो है आउटसाइड इंडिया ये लोग काफी लंबे समय से हैं, लेकिन इंडिया में आते ऐसे डायनेमिक प्रोडक्ट यहाँ पे लॉन्च करना जो कि वैल्यू फॉर मनी काफी ज्यादा देते हैं दोस्तों, absolutely commendable job done by Infinix. आपका क्या मानना है इन तीन लैपटॉप के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में।